निर्ममो निरहंकारो न किंचिदिति निश्चितः, अंतर्गलित सर्वाशः कुर्वन्नपि न लिप्यते। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है ये अष्टावक्र गीता के सत्रहवें अध्याय का उन्नीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, निर्ममो निरअहंकारो, अर्थात ममता और अहंकार से रहित, न किंचित इति निश्चितः, अर्थात ऐसे कुछ भी निश्चय न करने वाला, अंतर्गलित सर्वाशः, अर्थात भीतर से सभी आशाओं को गलित करने वाला, कुर्वन्नपि न लिप्यते, अर्थात करने पर भी लिप्त नहीं होता। तो यहाँ पर अष्टावक्र जनक महाराज से कहते हैं कि वो व्यक्ति जो कि ममता के भाव से और कर्ता अहंकार के भाव से जो व्यक्ति मुक्त है और इस प्रकार से जो है इनसे मुक्त होने के कारण जो है उसमें कोई भी निश्चय नहीं होता और वो जो है अपने भीतर की सभी आशाओं को जो है वह गलित कर चुका होता है। ऐसा व्यक्ति यदि कुछ करता भी है तो उसको करने में भी वह लिप्त नहीं होता। तो ये जो बात यहाँ पे बताई जा रही है वो ममता और अहंकार को लेकर के है। और देखिए, अहंकार के विषय में कई बार ये बोला जाता है कि अहंकार जो है वह वह मैं का मैं का मैं का एक, आप जैसे कहेंगे डिक्लेरेशन है ना, कार्य अर्थात बोलना जैसे कहते हैं, तो अहंकार अर्थात मैं हूँ, इस प्रकार का जो भाव है उसको अहंकार के रूप में बोला जाता है। किंतु यहाँ पे यदि ध्यान से समझा जाए तो अहंकार है और अहम अर्थात मैं, और कार जो है वो कार्य भी हो सकता है, उसको करने को भी माना जा सकता है। तो अहंकार का जो एक अर्थ होता है वो यह भी होता है कि मैं करता हूँ। तो यहाँ पर अहंकार को हमें उस रूप से देखना है कि मैं करता हूँ, तो मैं करता हूँ और मेरा है, ये जो भाव है इससे हमें मुक्त होना है। हमारी सारी जो समस्याएं हैं उसकी जड़ यही है कि हमें ऐसा लगता है कि हम एक स्वतंत्र कर्ता हैं और हम जो है एक स्वतंत्र भोक्ता हैं। तो कर्ता करके जो है हमारे भीतर अहंकार है और भोक्तापन में को लेकर के हमारे भीतर ममता है कि ये मेरा है, ये मेरा है, ये मेरा है और इसको मुझे भोगना है, इसको मुझे भोगना है, इसको मुझे भोगना है। तो ये जो हमारे अंदर भाव उत्पन्न होता है ना, मैं करता हूँ और मैं भोगता हूँ, इसी के कारण हमारे मन में बहुत सारे निश्चय उत्पन्न होते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति बोले कि मुझे आईएएस ऑफिसर बनना है, तो ये जो आईएएस ऑफिसर बनना है, ये जो भाव है उसके भीतर है, उसमें उसके भीतर एक तो कर्तापन का भाव है कि मैं आईएएस ऑफिसर हूँ और मैं आ, मैं पढ़ाई करके जो है मैं आईएएस अफसर बना, और उसके भीतर एक ममता का भाव भी है कि मेरे पास ये पद है तो अब मैं इसका सुख भोगूंगा। तो ये दो भाव जब व्यक्ति में होते हैं तो वहीं पे जो है व्यक्ति के साथ में समस्या उत्पन्न हो जाती है। और ये भाव जो है इनके आने में जो है हमारे भीतर निश्चय उत्पन्न होते ही हैं। यदि मेरापन मुझमें है और मेरे कर, मेरा कर्तापन मुझमें है तो मुझे भी मेरे मेरे भीतर निश्चय उत्पन्न होंगे ही, क्योंकि फिर मैं स्वतंत्र करता हूँ और मैं स्वतंत्र भोगता हूँ तो मुझे कुछ ना कुछ तो करना होगा, मुझे कुछ ना कुछ निश्चय करना होगा जीवन में। तो जब इस प्रकार का निश्चय हम अपने भीतर करते हैं तो उस निश्चय को करने से ही हम जो है वास्तव में उस कर्म बंधन में फंस जाते हैं, क्योंकि फिर जब हम स्वयं के कर्तापन और स्वयं के भोक्तापन को लेकर के कार्य करते हैं तो हमें जो है फिर हम जो है फिर कारण और प्रभाव में फंस जाते हैं। तो अहंकार से तो कारण उत्पन्न होता है और ममता से प्रभाव उत्पन्न होता है। और बस इसी प्रकार से जो है हम हम जो है इस कर्म बंधन में फंस जाते हैं कि हम जो भी कार्य करते हैं उसका फल हमको भोगना ही होता है। और ये जो स्थिति है इससे बाहर निकलने का जो उपाय है वह यह ही है कि हम ममता और अहंकार दोनों का ही त्याग कर दें। अर्थात मैं स्वतंत्र करता नहीं हूँ और मेरा यहाँ पर कुछ भी नहीं है, अर्थात यहाँ मेरा कुछ भी नहीं है और मैं किसी भी क्रिया के नियंत्रण में नहीं हूँ। यदि इस प्रकार का भाव हमारे भीतर विकसित हो जाए तो हम जो है इस कारण और प्रभाव के क्षेत्र से बाहर निकल सकते हैं और स्वरूप में स्थित हो सकते हैं। तो ये क्या कब होगा? ये केवल तभी होगा जब हमारे भीतर जो है कोई आशा ही ना रहे। हमारे भीतर आशा है ना, वास्तव में हमें क्या लगता है कि अच्छा मैं ऐसे कर लूँगा तो ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा तो फिर मैं उसका आनंद लूँगा। मैं आईएएस के यूपीएससी के का जो मेरा की परीक्षा जो है उसके लिए मैं मैं तैयारी करूँगा तो मैं फिर जो है आईएएस अफसर बन जाऊँगा और आईएएस अफसर बन जाऊँगा तो मैं फिर अधिकारी बन कर के जो है मैं अपने पद का का सुख लूँगा। तो ये जो हमारे भीतर आशा उत्पन्न होती है कि मैं पढ़ाई करके मैं सुख लूँगा, यही वास्तव में समस्या है, क्योंकि हम जो सुख हमारे पास पहले से ही है उसको हम भविष्य की ओर धकेल देते हैं। एक प्रकार से देखा जाता है जो हमारे पास में सुख था उसको हमने लात मार के जो है आगे की ओर फेंक दिया। क्यों कि अभी तो जो है मैं मैं सुखी नहीं हूँ क्योंकि मैं अभी आईएएस अधिकारी नहीं हूँ, तो मैं जो सुखी तब होऊंगा जब मैं आईएएस अधिकारी बनूंगा। तो आशा अपने भीतर उत्पन्न कर ली, आशा उत्पन्न करी तो वो जो सुख था जो कि सदा हमारे साथ में है वह जो है वह छिप गया और वह जो है वह भविष्य में कहीं चला गया कि आगे जब मैं कभी आईएएस अधिकारी बन जाऊंगा तब उस पद का मैं आनंद उठाऊंगा। तो जो पहले से ही हमारे पास में था उसको हमने आगे धकेल दिया, इस कारण से हम दुखी हो जाते हैं। तो ये आशा है इन सबको जो गलित कर देता है, जो इन सबको गलित कर देता है वह मुक्त हो जाता है, क्योंकि उसमें फिर वो कारण और प्रभाव वाली स्थिति ही नहीं रहती। वास्तव में उस व्यक्ति के लिए समय ही नहीं रहता। ये जो आशा आपने की, आशा से क्या अर्थ होता है कि हम सुख को आगे भोगेंगे, आगे भोगेंगे अर्थात समय में आगे भोगेंगे। यदि समय में आगे भोगेंगे अर्थात समय हमारे लिए उत्पन्न हो गया, और समय यदि उत्पन्न हो गया तो फिर तो हम कारण और प्रभाव के चक्र में फंस गए।
तो यदि हमें इससे मुक्त होना है तो हमें इस समय के चक्र से ही बाहर निकलना होगा, इस काल चक्र से ही बाहर निकलना पड़ेगा। तो काल चक्र से बाहर निकलने का अर्थ है कि हमें कोई आशा ही नहीं करनी, हमें कोई क्रिया ही नहीं करनी, हमें कुछ ऐसा सोच करके कुछ करना ही नहीं। जो आ गया करने को उसको कर लिया, जो नहीं आया उसको नहीं किया, जो नहीं करने को मिला तो नहीं करने को मिला, ठीक है, जो करने को मिला तो कर लिया। जो हमारे लिए निहित कर्म था, जो हमारे लिए था, जो हमारी नियति में था नियत कर्म, उसको हमने कर लिया, और जो हमारी नियति में नहीं था उसको नहीं किया। तो इस प्रकार के भाव से रह करके जो है व्यक्ति करने पर भी लिप्त नहीं होता। आप इसको ऐसे ही समझ सकते हैं जैसे कोई मशीन है, मान लीजिए कोई मशीन जब कुछ कार्य करती है तो वो ममता से या अहंकार से थोड़ी करती है, उसके लिए जो कार्य आता है वह उसको कर लेती है। तो जैसे गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि यहाँ पर जितने भी ये जो जीव हैं उनका नियंता मैं हूँ और उनके शरीर में बैठ कर के मैं ही उनसे कार्य करवाता हूँ। वास्तव में वो कार्य कैसे करवाता हूँ कि जीव जिस प्रकार की भाव से जो है अपने आप को अपने आप को जोड़ता है, बस उसी प्रकार से जो है मेरी प्रकृति उससे कार्य करवा देती है। अब यदि कोई किसी भी भाव से जुड़े ही नहीं, और या फिर जुड़े तो केवल ईश्वर ईश्वर के प्रेम वाले भाव से जुड़े, तो फिर जो है फिर वह लिप्त नहीं होगा, क्योंकि फिर जो है प्रकृति इसके बाहर ही चला गया वो। तो इसलिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो व्यक्ति ममता और अहंकार से रहित होता है वह ऐसा ही व्यक्ति होगा जो कि वास्तव में कुछ भी निश्चय नहीं करेगा, और वह जो होगा वह कुछ भी आशा भी नहीं करेगा। और जब वो इस प्रकार से रहेगा और अपने नियत कर्मों का पालन करेगा तो फिर वो लिप्त नहीं होगा, वह मुक्त होता चला जाएगा। तो वो संदेश था यहाँ पर इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।